Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. Guys, UGC NET का पेपर जो आपका लीक हो गया था, जिसकी वजह से आपका जो पेपर है वो कैंसिल हो गया था। इस पेपर लीक के अलावा चार और बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिली है UGC NET exam में। आइए एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं कि क्या प्रॉब्लम रही है और इनको हाईलाइट करना जरूरी है, समझना जरूरी है ताकि अपकमिंग एग्जाम में इस तरह की प्रॉब्लम ना आए। इससे पहले हम आगे बढ़े, मैं आपको रिमाइंड करा दूं कि मैंने आपको 45 most important most repeated topic की लिस्ट दे रखी है UGC NET paper one की। डेफ आप इसको गो थ्रू करिए इस वीडियो को, डेफिनेटली ये ये वीडियो आपको अच्छा स्कोर करने में हेल्प करेगी। सो मेक श्योर आप इस वीडियो लेक्चर को जरूर देखें। ओके, तो गाइस देखिए UGC NET का जो आपका एग्जाम हुआ था इसमें पेपर लीक के अलावा चार और भी बड़ी खामियां रही हैं और ये क्या बड़ी खामियां हैं करके समझ लेते हैं चारों खामियों को। देखिए, पहली जो बड़ी चीज़ थी that was admit card. अगर आप देखेंगे ध्यान से, अगर आपका एडमिट कार्ड आपने डाउनलोड किया होगा तो मोस्ट ऑफ द जो स्टूडेंट्स हैं उनके सेंटर में एडमिट कार्ड रखवा लिए नहीं रखवाए गए थे। होता क्या है कि जब आपका एग्जाम होता है तो आपके एडमिट कार्ड पे एक फ़ोटो पेस्ट करवाई जाती है, आपके एडमिट कार्ड के ऊपर आपके लेफ्ट थंब का एक इंप्रेशन लिया जाता है, इसके अलावा एक आपकी सिग्नेचर होती है इन्विजिलेटर की मौजूदगी में। तो ये क्या है इसकी यहाँ पर जो तीन चीज़ें हैं ना, फोटो वगैरह आपकी यहाँ पर पेस्ट होती है, तो ये जो चीज़ें होती हैं आपको सबमिट करनी पड़ती है, वहाँ पर एडमिट कार्ड आपको सबमिट करना पड़ता है। इससे क्या होता है, आपका वेरिफिकेशन बाद में हो, अगर जरूरत पड़े तो किया जा सकता है कि हाँ इसी स्टूडेंट ने एग्जाम में अपेयर किया था, क्योंकि वहाँ क्योंकि वहाँ पे आपका लेफ्ट थंब होता है। सो, इसलिए ये एक डाउट क्रिएट करता है कि एडमिट कार्ड सबमिट क्यों नहीं करवाए गए। सो, आप देख सकते हो यहाँ पर कि NTA एग्जाम्स में एडमिट कार्ड परीक्षा हॉल में ही जमा करा लिए जाते हैं, उन्हें अभ्यर्थी अपने साथ वापस नहीं ले जा सकते। इस एडमिट कार्ड पर अभ्यर्थी के साइन और अंगूठे के निशान लिए जाते हैं ताकि बाद में वेरिफिकेशन किया जा सके। और कुछ जगहों पर प्रवेश पत्र जमा नहीं कराए गए, ऐसा नहीं कह रहा मैं हर जगह नहीं कराए गए, कुछ जगह करवा दिए गए थे और कुछ जगह नहीं करवाए गए थे। तो ये डाउट क्रिएट कर रहा था कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो अब नेक्स्ट टाइम याद रखिए आप सब लोग कि जो आपका एडमिट कार्ड है वहाँ पर जमा होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका नेट परीक्षा होलोग्राम की गड़बड़ी देखने को मिली थी। आपको याद होगा जब आपने एंट्री की थी एग्जाम हॉल में तो उससे पहले आपके एडमिट कार्ड के ऊपर एक होलोग्राम चिपकाया गया था। और वो तब चिपकाया जाता है जब आप, आप एक मशीन के ऊपर अपने थंब का यानी कि आप जो आपका फिंगरप्रिंट है उसका एक इंप्रेशन देते हो, वो वेरीफाई करते हैं कि जो आपका आधार कार्ड है क्या आप वही हो जो आप एग्जाम देने आए हो, जो आपके आधार आधार पे आपका नाम आपकी फोटो है। और जब जैसे आप अंगूठा यहाँ पर इम्प्रेस इंप्रेशन लगाओगे तो जो आपका फिंगरप्रिंट है वो वेरीफाई कर देगा कि हाँ आप एग्जाम देने आए हो, आपकी जगह कोई दूसरा स्टूडेंट एग्जाम देने नहीं आया। तो ये वेरिफिकेशन के बाद होलोग्राम चिपका दिया गया था, जबकि यहाँ पे देखा गया कि कुछ जगह पर होलोग्राम जो वो डेटा था जो इकट्ठा किया गया था उस मशीन के थ्रू वो खराब हो गया, मतलब वो लॉस्ट हो गया डेटा। सो इस साल NTA ने एग्जाम हॉल में बैठने से पहले रजिस्ट्रेशन डेस्क पर एडमिट कार्ड पर होलोग्राम स्टिकर चिपकाए, इसके जान ये जो चिपकाया था इसका सिस्टम शुरू किया था। ये कैंडिडेट वेरिफिकेशन के लिए एक एक्स्ट्रा स्टेप शुरू किया गया था कि आधार कार्ड और बायोमेट्रिक मैच होने पर ही एडमिट कार्ड पर होलोग्राम लगेगा। उसके बाद कैंडिडेट एग्जाम हॉल में जाएंगे, लेकिन प्रयागराज के एक सेंटर पर परीक्षा देने गए छात्रों को बताया बता, बताया कि परीक्षा शुरू होने के बाद स्टिकर लगाए गए। मतलब जब एग्जाम स्टार्ट हो गया उसके बाद स्टिकर लगा गया। सोचो कोई और स्टूडेंट एग्जाम दे जाए तो, तो ये जो चीज़ें हैं ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें जो हैं ये बड़े लेवल पे दिक्कत क्रिएट कर देती हैं। थर्ड है, तीसरी जो खामी थी दैट वाज एग्जाम ओवर होने के बाद बिठाए रखा। चालीस चालीस मिनट तक बच्चे बैठे रहे वहाँ पर एग्जाम हॉल के अंदर। क्या मतलब है आपने चालीस मिनट तक क्यों बिठा के रखा वहाँ पर? तो उसका रीज़न इन्होंने ये बताया NTA ने, जो एग्जाम सेंटर था, कि जो डेटा इकट्ठा किया गया था वो लॉस्ट हो गया था, जो उस मशीन के थ्रू डेटा इकट्ठा किया गया था होलोग्राम चिपकाने से पहले। मामला बिहार की राजधानी पटना के पास दानापुर का है। यहाँ के कैंडिडेट्स टीओआई को बता ने बताया कि परीक्षा खत्म होने के बाद भी हमें एग्जाम हॉल में तीस से चालीस मिनट तक बिठाए रखा। अधिकारियों ने कहा कि बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के लिए फिंगरप्रिंट डेटा खो गया है। देख रहे हो, जो फिंगरप्रिंट लिए गए थे वो डेटा ही लॉस्ट हो गया, इसलिए सभी को रुकना पड़ेगा और छः छः तीस तक निकलने दिया गया। तो ये जो चीज़ है ना, ये थोड़ा सा डाउट क्रिएट कर दी, क्योंकि अगर आप सपोज करो स्टार्टिंग में आप एग्जाम देने देते हो, जब एग्जाम खत्म हो जाता है तो कहते हो डेटा लॉस्ट हो गया हमारा, जो हमने डेटा स्टार्टिंग में लिया था, तो फिर तो कोई भी एग्जाम दे जाए मेरे बदले। तो ये जो चीज़ है ना, ये थोड़ा सा डाउट क्रिएट करती है। और, और आ, आप ज़्यादातर जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो बिहार से निकल के आ रही है कि एग्जाम वहीं पर लीक हुआ था और वहीं पर सीबीआई की रेड भी पड़ रही है बार बार। आई थिंक उस लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है अभी रिसेंट टाइम में। तो अगर ये वहाँ की बात है तो ये और डाउट क्रिएट करती है। चौथी खामी ये थी कि बहुत गर्मी थी उस टाइम पर जब एग्जाम हुआ था अठारह जून को, तो ना तो पंखा था ना पानी था। कुछ सेंटर में देखा गया कि ना तो पानी दिया गया ना प्रॉपर पंखे की व्यवस्था थी। इतनी गर्मी में जब इतनी दिक्कत होगी तो लोग बेहोशी होंगे। तो कुछ स्टूडेंट्स, कुछ कैंडिडेट्स यहाँ पर एग्जाम में प्रॉपर तरीके से अपीयर नहीं कर पाए, कुछ तो बेहोशी हो गए थे। तो गाइस देखिए, यहाँ पर प्रॉब्लम ये थी कि जब आप गर्मी में एग्जाम देते हो और इतना ज़्यादा जब उमस होती है, गर्मी होती है, तो ऐसे में एग्जाम में आप अच्छे से अपियर नहीं कर पाते, आपका दिमाग उस तरीके से काम नहीं करता, आपको गर्मी फील होती है, आप डिस्ट्रैक्ट होते रहते हो बार बार। तो ये भी एक बड़ी गड़बड़ी, क्योंकि आप एग्जाम ले रहे हो, आप बच्चों से फीस ले रहे हो, ग्यारह ग्यारह सौ रुपये आप फीस ले लेते हो, तो एटलीस्ट पंखे लगा दो वहाँ पर, ताकि स्टूडेंट वहाँ पर ईजिली बैठ के एग्जाम दे पाए। और पानी की व्यवस्था प्रॉपर होनी चाहिए ताकि बार बार पानी के लिए बच्चे परेशान ना हो। और कुछ सेंटर पे था भी तो गर्म पानी था, तो ऐसे में गर्म पानी बच्चे कैसे पियेंगे इतनी गर्मी में। तो ये जो छोटी छोटी बातें हैं, ये आपको लग रहा होगा कि ये तो पंखे की बात है कोई बात नहीं है, और पानी की बात है कोई बात नहीं है, सह लेंगे, लेकिन नहीं, आप डिस्ट्रैक्शन होती है एग्जाम में, आप प्रॉपर तरीके से एग्जाम नहीं दे पाते। तो ये जो चीज़ें हैं इनका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फिर प्रॉब्लम होगी दोबारा से। इन चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए NTA को, और एग्जाम को बहुत ही इफेक्टिव तरीके से कराना चाहिए। ऐसे नहीं कि बस करवा दिया एग्जाम से, एग्जाम है ले लिया। तो ये जो चीज़ें जब होती हैं तब स्टूडेंट्स का नुकसान होता है, आप साल भर मेहनत करते हो। तो ये है गाइस। बाकी आप लोगों के क्या व्यूज़ हैं, अगर आपको भी अपने सेंटर पे किसी भी तरह की कोई किसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा था तो आप कमेंट करके बताइए कि आपके सेंटर पे क्या प्रॉब्लम थी, ताकि बाकी जो न्यूज़ है ये बाकी NTA तक पहुंच सके। अगर आप UGC NET दिसंबर 2024 की तैयारी करना चाहते हो तो गाइस इस एग्जाम को फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक किया जा सकता है।
अगर आप एग्जाम टारगेटेड स्टडी करें। सो गाइज, यहाँ पर हमने UGC NET paper 1 commerce management and political science के एग्जाम टारगेटेड दिसंबर की कोर्स आप सभी को अवेलेबल करवा दिए हैं। Complete content bilingual English medium Hindi medium है। इसके अलावा 100 mock test and PDF notes मिल जाएंगे, जिसके थ्रू आप प्रैक्टिस भी कर पाएंगे और मल्टीपल टाइम रिवीजन कर पाएंगे। सो, करना क्या आपको simply exam mentor app install करनी फ्रॉम गूगल प्ले स्टोर। अगर आप iOS यूजर है तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के description box and comment box में देखने को मिल जाएगा। So thank you so much for watching this video. Share this video with all aspirants and subscribe for UGC update and assistant professor job updates. Guys, मिलते हैं फिर next video में. Till then, keep watching UGC NET Mentor. Thank you so much.